hello दोस्तों, जय हिंद जय भारत। मैं आपके अपने चैनल aim education Safar पर आशा करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे, अपने अध्ययन कार्य में लगे होंगे। दोस्तों, मैं Indian geography का आज जो आपको टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं वह मेरा टॉपिक है जो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं। देखिए, नदियों का उद्गम भारत में दो जगह से हुआ है। एक जो हुआ है वह हिमालय से हुआ है, दूसरा जो हुआ है वो प्रायद्वीपीय भारत से हुआ है। हिमालय की नदियां दो जगह अपना जल गिराती हैं, एक बंगाली खाड़ी में गिराती हैं और दूसरा अरब सागर में गिराती हैं। जैसे गंगा नदी है, यमुना नदी है और इसकी सहायक जो भी नदियां हैं वह अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं। यद्यपि जो सिंध नदी है या उसकी जो सहायक नदियां हैं वह अपना जल है वह अरब सागर में गिराती हैं। कहाँ गिराती हैं? अरब सागर में गिराती हैं। इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं वह भी अपना जल या तो वो बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं या फिर वो अरब सागर में गिराती हैं। तो देखिए मित्र, जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं वह नदियां हिमालय पर्वत की नदियों से काफी पुरानी नदियां हैं। मतलब जो हिमालय है उससे पहले की बहने वाली नदियां हैं और इन्होंने अपने गाज को काफी गहरा कर लिया है। जैसे आपने देखा होगा कि हिमालय से बहने वाली नदियां हैं वो मोस्टली अपना जो गाज है वो वी आकार की घाटी बनाती है, जबकि इन्होंने अपना जो धरातल है, गाज है, उसे काटकर लगभग लगभग यू आकार में बदल लिया है। अर्थात जहां से बहती निकली है उस स्थान से लेकर के जहां पर गिरती है उस स्थान तक उन्होंने समानता पैदा कर ली है, अर्थात अब वो समान हो गया है। अर्थात इस तरीके से हम कह सकते हैं कि नदियां, प्रायद्वीप भारत की जो नदियां हैं वो अधिकांशतः अपनी वृद्धावस्था की ओर है। किसकी ओर है? वृद्धावस्था की ओर है। तो आइए हम मैप बनाते हैं, प्रायद्वीप भारत की नदियों के बारे में समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप मेरे साथ प्रायद्वीपीय भारत का मैप बनाएंगे। आप मेरे साथ इस तरीके से प्रायद्वीपीय भारत का मैप बनाइए। मित्र, मैप, भारतीय मैप बनाना बहुत जरूरी है। बगैर मैप के आप कोई भी पॉइंट समझ नहीं सकते। ये मैंने प्रायद्वीपीय भारत का लगभग मैप बनाया है, अपनी जिस तरीके से जरूरत है उसके अकॉर्डिंग मैंने आपके लिए मैप बनाया है। तो देखिए, ये आपका प्रायद्वीप भारत है। इसके प्रायद्वीपीय भारत के इधर साइड में, ईस्ट साइड में, पूर्व दिशा की ओर मित्र बंगाल की खाड़ी है। क्या है? बंगाल की खाड़ी है, बे ऑफ बंगाल, मतलब बंगाल की खाड़ी।
बंगाल की खाड़ी है। यह पूर्व दिशा की ओर है मित्र, किधर है? पूर्व दिशा की ओर है। और इसके पश्चिम दिशा की ओर आपका अरब सागर है। क्या है मित्र? अरब सागर। यह पश्चिम दिशा की ओर आपका अरब सागर है। तो देखिए मित्र, मैंने आपको बताया था, इससे पूर्व की वीडियो बता चुका हूं कि, एक मिनट थोड़ा से चौड़ा कर दिया जाए, आप सही है। इसके प्रायद्वीप भारत है, इस पर असंख्य पठार वगैरह हैं। इधर आपका पश्चिमी घाट है, इधर पूर्वी घाट है। पश्चिमी घाट अधिक ऊंचा है, पूर्वी घाट कटा फटा और समतल लगभग समान है। तो देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत पर जो नदियां हैं वह अपना जल या तो बंगाल की खाड़ी की तरफ गिराएंगी, सॉरी अरब सागर की तरफ गिराएंगी, या फिर वो बंगाल की खाड़ी की तरफ गिराएंगी। जिस तरीके से हिमालय से नदियां इस तरीके से अरब सागर में आती हैं या वो बंगाल की खाड़ी में आती हैं, इसी तरीके से देखेंगे भारत में दो प्रकार का अपवाह तंत्र होने के साथ साथ के नाते या तो वो अपना जल मोस्टली बंगाली खाड़ी में गिराएंगी या फिर वो अरब सागर में गिराएंगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं जो अरब सागर की ओर जल गिराती हैं उनके बारे में लिखेंगे। अरब सागर की ओर, अरब सागर की ओर जल गिराने वाली नदियां, गिराने वाली नदियां कौन कौन सी मित्र? देखिए सबसे पहले मित्र ये कच्छी खाड़ी है। ये क्या है? कच्ची खाड़ी। इस तरीके से आपको ये दिखाई दे रही होगी। ये मित्र क्या है? कच्ची खाड़ी है। और ये खंबात की खाड़ी है मित्र। क्या है? खंबात की खाड़ी। और ये दोनों गुजरात में है। कहां पर है मित्र? गुजरात में है। क से देखिए, क पहले आता है और ख बाद में आता है। तो कच्ची खाड़ी और खंबात की खाड़ी, एक बार फिर ध्यान दीजिए, क पहले आता है और ख बाद में आता है। तो यहां पर ये क है तो कच्ची खाड़ी है और ख है तो खंबात की खाड़ी है। ये लॉजिक आप लगा सकते हैं। ये दोनों आपकी गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में है और अरब सागर। तो मित्र यहां पर सबसे पहले एक नदी है, इस तरीके से आती है, इस तरीके से। यह नदी लूनी नदी है। कौन सी है? लूनी नदी।
ये मित्र कौन सी नदी है? लूनी नदी है। लूनी नदी है मित्र, यह अरावली पर्वत श्रेणी से निकलती है। कहां से निकलती है? अरावली पर्वत श्रेणी के पास में अजमेर राजस्थान का जिला है। क्या है? अजमेर राजस्थान का जिला है, वहां से निकलती है। और यह एक झील से होकर प्रवाहित होती है। वह झील भारत की सबसे खारे पानी की स्थलीय झील है। आप प्लीज उसका नाम मुझे कमेंट्स में करके बता दीजिए, मैं हालांकि बताऊंगा, बाद में बता दूंगा मैं, लेकिन आप ये बताइए कि लूनी नदी किस झील से होकर के प्रवाहित होती है, उसका आपको नाम बताना है। मित्र यहां पर आपने देखा होगा ये विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है, जिसे अरावली पर्वत श्रेणी कहते हैं। क्या कहते हैं? अरावली पर्वत श्रेणी कहते हैं, अरावली श्रेणी कहते हैं। यह विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है, 880 किलोमीटर लंबी, और इसकी सबसे ऊंची चोटी आपको बताई थी मैंने, गुरु शिखर है 1772 मीटर। इसके पास से होकर के आपकी ये लूनी नदी प्रवाहित होती है। और ये कहां से निकली है मित्र? अजमेर से निकली है। कहां से? अजमेर से, अजमेर से निकली हुई है। और इस जो निकली है यहां पर एक झील है जो भारत की सबसे अधिक खारे पानी की स्थलीय झील है। सुनिए, यह झील भारत की सबसे अधिक खारे पानी की स्थलीय झील है। इसका आपको मित्र नाम बताना है, आप बताइएगा, कमेंट करिए। देखिएगा, मैं बताता हूं, ये सांवर झील है। कौन सी झील है? सांवर झील, सांवर झील है। तो इसके बारे में आप लिखिए मित्र, इसके बारे में लिखाता हूं मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले लूनी नदी, कौन सी नदी बता रहा हूं? लूनी नदी। मित्र एक बात और आपको बताऊंगा, जो भी पश्चिमी दिशा मतलब अरब सागर में जो गिरने वाली नदियां हैं उसमें से अधिकांश नदियां हैं वह केवल मौसमी नदी है। मतलब बरसात के समय में ही इसमें पानी होता है, बरसात खत्म होने पर इनका जल धीमे धीमे सूख जाता है या खत्म हो जाता है। जैसे बरसात फिर पुनः आती है तो ये नदियां फिर चलने लगती हैं। इसलिए यह नदियां जो पश्चिमी साइड की नदियां हैं जो अरब सागर में आकर गिरती हैं वो मोस्टली आप मौसमी नदियां हैं। कैसी नदियां हैं? मौसमी नदियां हैं। तो लूनी भी कैसी नदी है? एक मौसमी नदी है। तो आप लिख सकते हैं लूनी नदी कैसी है? मौसमी नदी है। एक सेकंड, लूनी नदी, इसके बारे में आप लिख सकते हैं, यह मौसमी नदी है। कैसी है? मौसमी नदी है। दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं इसमें, यह राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है। कैसी है? राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है। मित्र, इस वीडियो में केवल मैं आपको केवल जो नदियां हैं प्रायद्वीपीय भारत की उनका ओवरव्यू दे रहा हूं, उनको केवल बता रहा हूं कौन सी नदी किस किस तरीके से है। यद्यपि इससे आने वाली वीडियो में मैं इनके बारे में फुल डिटेल बताऊंगा, जैसे लूनी नदी कौन सी सहायक नदी है, कहां से उद्गम हुआ है, कहां गिरती है, कैसे कैसे क्या है, कौन कौन से बांध हैं, कौन कौन सी इसकी सहायक नदियां हैं, कौन कौन सी परियोजना है, कौन कौन से इस पर झरने हैं, इन सब नदियों के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा। यद्यपि आप जो आज जो बता रहा हूं आपको वो केवल इसमें ओवरव्यू है इसका, आप इसको केवल मैप को समझ लें। नेक्स्ट वीडियो जो आएंगी वो इनके बारे में स्पष्ट रूप से आपको बताऊंगा। यद्यपि परियोजना वगैरह जो होते हैं उनकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो आप देखिएगा। इस समय केवल आपको ओवरव्यू दे रहा हूं, ओवरव्यू समझिएगा। तो ये राजस्थान की सबसे बड़ी नदी है, ये भी आप समझ चुके होंगे। यह सांवर झील से होकर गुजरी है, इतना भी आप समझ चुके होंगे। इसके बाद इसका उद्गम कहां से है? अजमेर से है। कहां से मित्र? अजमेर। कोष्टक में लिख लेंगे अरावली, अरावली अजमेर से निकली है और गिरती कहां पर इस तरीके से? बंगाल, अरब सागर में। कहां पर? अरब सागर में। अरब सागर के पास नहीं पहुंच पाती, उससे पहले ही ये खत्म हो जाती है। यह कच्छ का रन है। किसका रन है? कच्छ के रन में। कहां पर खत्म हो जाती है मित्र? कच्छ के रन में खत्म हो जाती है। कच्छ के रन में रन। कच्छ का रन कहां पर है? गुजरात में है। कहां पर मित्र? गुजरात में। मतलब ये कच्छ की खाड़ी से पहले ये कच्छ का रन है। कैसा है? और ये दलदली क्षेत्र है मित्र। कैसा है? दलदली क्षेत्र है। क्योंकि दलदली इसलिए है, यह क्षेत्र समुद्र के लेवल से लगभग बराबर है। यह क्षेत्र पश्चिमी भाग का ये क्षेत्र दबा हुआ है, यहाँ उठ गया है, फिर यहाँ दबा हुआ है, फिर ये क्षेत्र उठा हुआ है। इस तरीके से ये आपका पश्चिमी जो घाट है वो इस तरीके से बना हुआ है। यहाँ दबा हुआ है, यहाँ उठा हुआ है, यहाँ दबा हुआ है, यहाँ पर उठा हुआ है। इस तरीके से पश्चिमी घाट का विस्तार है। तो ये जो क्षेत्र में गिरती है उसे कच्छ का रन कहते हैं। क्या कहते हैं? कच्छ का रन कहते हैं। और कच्छ का रन है वो मित्र दलदली क्षेत्र है। कैसा है? दलदली क्षेत्र है। और ये कहां पर है? गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में है। इतना आप समझ चुके होंगे।
यद्यपि इसके बारे में और आगे बताऊंगा मैं। इसके बाद एक नदी और है, वो भी यहीं से निकली हुई है, इस तरह से आती है। ये आपकी साबरमती नदी है। कौन सी नदी है? साबरमती नदी। साबरमती नदी। इसी नदी पर गांधी जी ने अपना आश्रम खोला था। इसी नदी पर, साबरमती नदी के तट पर ही गांधी जी ने गुजरात में अपना आश्रम बनाया था, साबरमती नदी के नाम पर ही। और इसके साथ साथ साबरमती नदी की विशेषता और दूसरी यह है कि गुजरात की राजधानी गांधीनगर और प्रसिद्ध गुजरात का एक शहर है अहमदाबाद। अहमदाबाद इसी नदी के तट पर है। इस पर साबरमती नदी के तट पर है। देखिएगा, फिर एक बात समझिए, दोबारा सुनिएगा कि जो साबरमती नदी है इसका उद्गम राजस्थान के उदयपुर के निकट से हुआ है। राजस्थान का उदयपुर नगर आपने सुना होगा, प्रसिद्ध है, वहां से हुआ है। ये बढ़ते हुए गुजरात में एंट्री करती है तो गुजरात की राजधानी जो गांधीनगर है, क्या है? गांधीनगर है, वो इसी नदी के तट पर है, इसी नदी के तट पर है प्रसिद्ध अहमदाबाद नगर गुजरात का। अच्छा, गुजरात का अहमदाबाद नगर की एक विशेषता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का डेट्रॉइट किसे कहते हैं, तो डेट्रॉइट का मतलब क्या होता है, आप इसे कमेंट्स करके बताएंगे। मैं बताता हूं कि भारत का डेट्रॉइट अहमदाबाद नगर को ही कहते हैं। भारत का डेट्रॉइट अहमदाबाद नगर को ही कहते हैं। तो इतना आप समझ चुके होंगे। मैं आपको फिर बताने की एक बार कोशिश कर रहा हूं मित्र, ये मैं केवल आपको ओवरव्यू दे रहा हूं। नेक्स्ट वीडियो में सब के बारे में लिखाऊंगा, बिल्कुल माइंड में रहे, थोड़ा समझते चले। तो देखिएगा, साबरमती निकल करके जो नदी है वो उदयपुर से निकलती है और बढ़ते हुए आपकी एक खंभात की खाड़ी के पास आकर के गिर जाती है। इसके बाद ये तीसरी एक नदी है, इसकी एक विशेषता इंपोर्टेंट है, इस तरीके से निकली हुई है, इस तरीके से घूमते हुए इस तरीके से यहां पर आकर के मिल जाती है। इसे हम माही नदी कहते हैं। क्या कहते हैं? माही नदी। माही नदी कहते हैं। कौन सी नदी है मित्र? माही नदी है। अच्छा, कोई विशेषता बताए, मैं आपसे पूछता हूं, इसकी विशेषता मैं बता देता हूं। यह कर्क रेखा को काटने वाली, भारत की कर्क रेखा को दो बार कर्क रेखा को दो बार काटने वाली प्रमुख नदी है। भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। आप बताएंगे कि भूमध्य रेखा को और मकर रेखा को कौन कौन सी नदियां दो बार काटती हैं, इसे आप कमेंट्स करके बताएंगे और मैं आशा करता हूं कि आप जरूर बताएंगे। तो बताइएगा, मैंने ये भारत की विशेषता बता दी माही नदी की। माही नदी भारत की एक ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। एक तो इस तरीके से जब जाती है तब काटती है, हालांकि मैंने थोड़ा ऊंचा बना दिया है इस तरीके से, एक जब काट यहां से निकलती है तब काटती है, इस तरीके से, मतलब इस तरीके से दो बार काटती है, इस तरीके से दो बार काटती है कर्क रेखा, क्योंकि भारत से कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो इसके बारे में बताऊंगा। ये मित्र आपकी माही नदी है जिसके बारे में आप पढ़ेंगे। उसके बाद देखिए, इसे मिटा देता हूं। उसके बाद देखिएगा, फिर आपकी जो नदी है इस तरीके से, यहां पर एक पर्वत श्रेणी है, आप उसे कमेंट्स करके बताएंगे यहाँ पर कौन सी पर्वत श्रेणी है। मैं इधर वीडियो में बता चुका हूं। यहां से इस तरीके से एक नदी निकली हुई है, यह नर्मदा नदी है। कौन सी नदी है? नर्मदा नदी, नर्मदा नदी है। उसके बाद इसके बीच में पर्वत श्रेणी एक, यहाँ पर ये ताप्ती नदी है, तापी नदी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ताप्ती या तापी नदी बोलते हैं, ताप्ती या तापी नदी बोलते हैं। एक मिनट थोड़ा सही बनाना पड़ेगा, ये सब गुजरात में है तो गुजरात में दिखानी पड़ेगी, महाराष्ट्र में नहीं दिखाएंगे इनको। ये जो नदियां है, नदी है वो नर्मदा नदी है। कौन सी नदी है? नर्मदा नदी है। इसके पास में इस तरीके से ये ताप्ती नदी है। कौन सी नदी है मित्र? ताप्ती नदी है। इसे तापी नदी भी कहते हैं, तापी नदी भी कहते हैं। मित्र ये जो नदियां हैं, इनका जो ये नदियां जहां पर गिरी हैं वो मोस्टली गुजरात के तट पर आकर गिरी हैं। तो ये नदियां कहाँ की हैं? गुजरात की हैं। ये गुजरात के तट पर, कहां पर? गुजरात के तट पर आकर गिरती हैं। ये जो नदियां मैंने आपको बताई हैं ये गुजरात के तट पर आकर के गिरती हैं। मित्र आपको यहाँ पर एक पॉइंट और बताऊंगा मैं कि नर्मदा और ताप्ती को छोड़कर शेष जो नदियां हैं वो मौसमी नदियां हैं। केवल ये दो नदियां ऐसी हैं जो वर्ष भर प्रवाहित होती हैं। उसके बाद आप देखेंगे गोवा में आ जाएंगे, यहां पर आपका गोवा है। गोवा में एक नदी है मांडवी। ये कौन सी नदी है? मांडवी।
और इसके पास में एक नदी और है, इसे ज्वारी नदी कहते हैं, ज्वारी नदी। ये कहां पर मित्र? गोवा में है। ये नदियां कहां पर मित्र? गोवा में है। इसके बाद कर्नाटक राज्य में एक नदी है, कर्नाटक राज्य में एक नदी है जिसे शरावती नदी कहते हैं। इसका नाम क्या है? शरावती। यह आपकी नदी कौन सी है? शरावती नदी है। और ये आपकी कहां पर है मित्र? कर्नाटक में। कहां पर है? कर्नाटक, कर्नाटक राज्य में है शरावती नदी। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात यही नदी बनाती है। इसके बाद मित्र देखेंगे हम केरल राज्य की कौन कौन सी नदियां हैं। तो केरल राज्य आपका ये है, केरल राज्य आपका ये है। यहां पर एक नदी है, इसे भरत पूजा कहते हैं। क्या कहते हैं? भरत पूजा नदी केरल राज्य में। कहां पर है? केरल राज्य में है। इसके पास में ही आपकी एक पेरिहार नदी है। कौन सी नदी है? पेरिहार नदी है। पेरिहार कौन सी नदी है मित्र? पेरिहार नदी है। कौन सी नदी है? पेरिहार नदी है। और इसके बाद एक नदी और है, पेम्बा नदी। पूछी जाती है पेम्बा नदी मित्र, पेम्बा नदी, पेम्बा नदी। ये तीनों मित्र आपकी केरल राज्य में है। कहां पर है ये? केरल राज्य में है। क्वेश्चन पूछा जाता है भरतपुझा नदी, पेरिहार नदी, पेम्बा नदी, शरावती नदी, निम्न में से कौन सी नदी केरल राज्य में नहीं है? तो आप बता सकते हैं कि शरावती नदी केरल राज्य में नहीं है। अच्छा मित्र, एक क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि जो पश्चिमी घाट की नदियां हैं उनका उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है? क्या उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है या दक्षिण से उत्तर क्रम क्या है? तो आप बता सकते हैं दक्षिण से उत्तर क्रम पूछा जाता है तो पेम्बा, पेरियार, भरतपुझा, शरावती, ज्वारी, मांडवी, ताप्ती, नर्मदा, माही, साबरमती और लूनी नदी। अगर उत्तर से दक्षिण पूछा जाता है तो आप बता सकते हैं लूनी, सबसे पहले लूनी नदी है, साबरमती नदी है, माही नदी है, नर्मदा नदी है, ताप्ती नदी है, मांडवी नदी है, ज्वारी नदी है, शरावती नदी है, भरतपुझा नदी है, पेरियार नदी है और पेम्बा नदी है। तो आप इस तरीके से बता सकते हैं। मित्र आपको इनका क्रम याद होना बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ आपको यह बात पता होना जरूरी है कि कौन सी नदी कौन किस राज्य में है। जैसे ज्वारी नदी है, मांडवी नदी है, बहुत पूछी जाती है गोवा की।
भरतपूजा नदी है, पेरियार नदी है, पेम्बा नदी है केरल राज्य में है। शरावती नदी अब कर्नाटक राज्य में है। इनकी विशेषता है मित्र, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, इस समय केवल आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूं, आप समझिए। ये मित्र मैंने आपको बताई जो नदियां आपकी अरब सागर में आकर गिरती हैं। तो आप बताइए कौन कौन सी नदियां हैं ये, कौन कौन सी नदियां जो अरब सागर में आकर गिरती हैं? सबसे पहले लूनी नदी, लूनी नदी, उसके बाद सामरवती, सामरवती, उसके बाद माही नदी, उसके बाद नर्मदा नदी, उसके बाद ताप्ती नदी या तापी नदी, उसके बाद मांडवी नदी, गोवा में है मित्र ये मांडवी, फिर उसके बाद ज्वारी नदी, बहुत पूछी जाती है ज्वारी नदी किस राज्य में है? गोवा में है। मांडवी कहां पर है? गोवा में है। शरावती कहां पर है? कर्नाटक में। शरावती नदी कर्नाटक में है। उसके बाद भरतपूजा, भरतपूजा नदी केरल राज्य में है। पेरियार, विशेषता इसकी बहुत अच्छी है, बताऊंगा मैं। पेरियार नदी, पेरियार नदी, पेम्बा नदी, ये मित्र आपकी अरब सागर में गिरने वाली प्रमुख नदियां हैं। अगर इतना आप ठीक से याद कर ले जाते हैं ना तो आपका कोई क्वेश्चन छूटेगा नहीं मित्र, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप ये बताइए, इसमें से तीन नाम ले दीजिए, जैसे लूनी नदी, साबरमती नदी, माही नदी और नर्मदा नदी। इसमें से तीन नाम ले दिए जाएंगे, इसमें से एक नाम इधर का दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है, तो आपको इनको ठीक से याद करना है, मतलब मित्र आपको याद करना ही है। तो एक दो बार आप रिवीजन करेंगे तो मित्र आपको जिस तरीके से मुझे याद है उस तरीके से आपको भी याद हो जाएगा। ये मैंने आपको बताया वो अरब सागर की ओर गिरने वाली प्रमुख नदियां हैं। अब मैं बताऊंगा बंगाल की खाड़ी की तरफ गिरने वाली प्रमुख नदियां प्रायद्वीप भारत की। मैंने हिमालय की नहीं बताई, प्रायद्वीप भारत की, क्योंकि मैं आपको प्रायद्वीप भारत बता रहा हूं। तो सबसे पहले देखिएगा, सबसे पहले ये देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा बंगाल की खाड़ी की ओर गिरने वाली नदियां। ये आपकी बंगाल की खाड़ी है, कौन कौन सी नदियां हैं वो बताऊंगा मैं। सबसे पहले ये नदी है स्वर्णरेखा, स्वर्णरेखा नदी। स्वर्णरेखा भी आपकी आकर के कहां पर गिरती है? बंगाली खाड़ी में गिरती है। और किस स्थान से वो पर आकर गिरती है? वह उड़ीसा, उड़ीसा राज्य में यह बंगाल की खाड़ी में आकर के गिर जाती है। उसको एक दूसरी नदी है एक, और तीसरी नदी ये है।
इस तरीके से तीन नदियां हैं, इस तरीके से तीन नदियां हैं। यह ब्राह्मणी नदी है और ये वैतरणी नदी है। कौन सी? वैतरणी, वैतरणी नदी। और एक नदी और है, बड़ी नदी है, छत्तीसगढ़ के यहां से निकली हुई है, अमरकंटक से, मैकाल पर्वत श्रेणी से। यह महानदी है, इसका नाम क्या है? महानदी। ये चारों नदियां उड़ीसा के तट पर आकर के, ये कौन सा राज्य है? उड़ीसा है, उड़ीसा। उड़ीसा के तट पर आकर के यह चारों नदियां कौन कौन सी हैं मित्र बताइएगा। चारों नदियां में सबसे पहले स्वर्ण रेखा नदी है, उसके बाद ब्राह्मणी नदी है, बैतरणी नदी है और महानदी है। ये चारों नदियां उड़ीसा के तट पर आकर के बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। एक बार फिर सुनिए, सबसे पहले स्वर्ण रेखा निकली कहीं से भी हो, झारखंड से निकली है, कहीं से भी निकली हो, स्वर्ण रेखा नदी, ब्राह्मणी नदी, बैतरणी नदी और महानदी, ये चारों नदियां बंगाल की खाड़ी में आकर के अपना जल गिराती हैं। मित्र क्वेश्चन प्रश्न पूछने का, आप जिस भी आयोग की परीक्षा दे रहे हैं, पता नहीं कहां से किस तरह क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपको हर पॉइंट क्लियर होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए स्वर्ण रेखा नदी अपना जल कहां गिराती है। पता चला आपने इसका जल आप इधर अरब सागर में गिरा दिया, कहां गिरा दिया? अरब सागर में आकर गिरा दिया। आयोग ने पूछा है कि स्वर्ण रेखा नदी अपना जल कहां गिराती है, आपने बता दिया अरब सागर में, तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। बैतरणी, ब्राह्मणी और महानदी अपना कहां गिराती है? बंगाली खाड़ी पर। किसके तट पर? उड़ीसा के तट पर। आप हर पॉइंट को याद रखिए, कोई क्वेश्चन छूट न जाए। उसके बाद देखिए दो बड़ी नदियां हैं प्रायद्वीप भारत की सबसे बड़ी नदी इस तरीके से, यह नदी गोदावरी नदी है। कौन सी है? गोदावरी, गोदावरी नदी है। इसके साथ साथ एक नदी इस तरीके से और आई है इसकी पास ही, यह आपकी कृष्णा नदी है। कौन सी नदी है? कृष्णा नदी। और ये नदियां, ये दोनों नदियां मोस्टली आंध्र प्रदेश के तट पर, किसके? आंध्र प्रदेश के तट पर जल गिराती हैं बंगाली खाड़ी में। इसके साथ एक छोटी इसकी सहायक नदी, छोटी नदी और है, पेन्नेरू नदी। कौन सी? पेन्नेरू नदी। इसको यहां लिख देता हूं, पेन्नेरू, पेन्नेरू नदी, पेन्नेरू नदी ये अपना जल कहां पर गिराती है? आंध्र प्रदेश में। कहां पर? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में अपना जल गिराती हैं। तो देखिए गोदावरी नदी, कृष्णा नदी और पेन्नेरू नदी, यह नदी इनकी क्या क्या विशेषता है मित्र आपको फिर बता रहा हूं। मैं केवल इस पर आप इन नदियों का केवल ओवरव्यू दे रहा हूं इस समय। इस पर कौन से बांध हैं, किन किन राज्यों से ऊपर गुजरी है, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अभी केवल मैं आपको इनका ओवरव्यू बता रहा हूं। कुछ बंगाल की खाड़ी तरफ अपना जल गिरा पेन्नेरू नदी है, ये आंध्र प्रदेश के तट पर बंगाली खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। इसके बाद देखिएगा यहां पर एक पालार नदी है। कौन सी नदी है? पालार नदी है, पालार नदी। इसके बाद ब्लैक से दिखाता हूं मैं, ये बड़ी नदी है मित्र, अलग में छोटी बनाई है। ये कावेरी नदी है। कौन सी नदी है? कावेरी नदी है, कावेरी नदी है। और इसके साथ साथ और दो नदियां हैं इस तरीके से। इसका नाम वेंगी नदी है। कौन सा? वेंगी नदी। वेंगी का तट भी बोला जाता है यहां पर, वेंगी नदी। और ये ताम्रपर्णी नदी है। कौन सी? ताम्रपर्णी नदी किस राज्य में होकर के बहती है? तो आप बता सकते हैं तमिलनाडु राज्य में। ये चार नदियां हैं मित्र, पालार नदी, कावेरी नदी, वेंगी नदी और ताम्रपर्णी नदी। ये चारों नदियां आपकी तमिलनाडु के तट पर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। कौन सा तट है? तमिलनाडु। तमिलनाडु के तट पर ये चार नदियां कौन कौन सी, एक बार फिर ध्यान दीजिए। पालार नदी तमिलनाडु राज्य में, उसके बाद कावेरी नदी, वेंगी नदी, ताम्रपर्णी नदी, ये चारों नदियां तमिलनाडु के तट पर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती हैं। तो देखिए बंगाल की खाड़ी में कौन कौन सी गिरा रही है? बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली नदी मैं तो शुरू से लेके चलेंगे, बताइएगा। सबसे पहले स्वर्ण रेखा नदी, नंबर नहीं डालते हैं। उसके बाद है ब्राह्मणी नदी, नदी। उसके बाद है बैतरणी नदी, बैतरणी नदी। उसके बाद है महानदी, महानदी। ये चार नदियां हैं, स्वर्णरेखा नदी, ब्राह्मण नदी, बैतरणी नदी और महानदी। ये चारों जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है। उसके बाद आप देखेंगे गोदावरी नदी, गोदावरी नदी, कृष्णा नदी, इसके बाद पेन्नेरू नदी, पेन्नेरू नदी। यह तीनों नदियां आंध्र प्रदेश में अपना जल गिराती हैं। उसके बाद आप आ जाइए तमिलनाडु में, पालार नदी, पालार नदी, पेरिहार नदी, वेंगी नदी, ताम्रपर्णी नदी, ताम्रपर्णी नदी। यह नदियां अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं। कहाँ गिराती हैं मित्र? बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं। इनकी क्या क्या विशेषता है और इनकी कौन कौन से इन पर बांध हैं और कौन कौन से द्वीप बनाती हैं, वो मित्र मैं आगे जाके बताऊंगा। यहाँ पर एक पॉइंट आपको और क्लियर करना चाहता हूं मित्र मैं आपके सामने कि जो पूर्वी घाट की नदियां हैं वह डेल्टा बनाती हैं। क्या बनाती हैं? डेल्टा बनाती हैं। डेल्टा का मतलब ये होता है कि अपने साथ लाए हुए जो नदी अपवाद होता है, जो अपने साथ लेकर के आती है, मिट्टी लेकर के आती है, उसे वह अपने पास के ही क्षेत्र में बिछा देती है। इसे अपने पास के ही क्षेत्र में बिछा देती है। इसी कारण पूर्वी घाट की जो नदियां हैं, पूर्वी घाट का जो क्षेत्र है, वहां पर कृत्रिम बंदरगाह बनाए जाते हैं। कैसे कृत्रिम बंदरगाह बनाए जाते हैं? क्योंकि बंदरगाह के लिए मोस्टली काफी गहरा गड्ढा की जरूरत पड़ती है और इसलिए यहाँ पर हर साल से मिट्टी खोद करके बंदरगाह को सुरक्षित किया जाता है। और यह नदियां अपने साथ डेल्टा बनाती हैं, जो भी पूर्वी साइड में बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां हैं। अब आप देख लीजिए बंगाल की खाड़ी में कौन कौन सी नदियां अगर गिरती हैं तो बता सकते हैं ये नदियां मोस्टली डेल्टा बनाती हैं। क्या बनाती हैं? डेल्टा बनाती हैं। मतलब अपने साथ लाए हुए मलबे को, अवसाद को अपने पास ही वो बिछा देती हैं और ये काफी दूरी लंबी तय करके आती हैं। यह नदियां हैं, यह काफी दूरी लंबी तय करके आती हैं और इनकी गति धीमी हो जाने के कारण यह अपनी वृद्धावस्था के बिल्कुल नजदीक पहुंच गई हैं, इसलिए जो अवसाद लेकर के आती हैं वो अपने पास ही बिछा देती है।
जबकि पश्चिमी घाट की जो नदियां हैं वह एक्चुअरी का निर्माण करती हैं। किसका? एक्चुअरी का निर्माण करती हैं। और क्योंकि यह मौसमी नदी है और यह जो निकली हुई है, ये पश्चिमी घाट है, ये जस्ट इसके ऊपर से निकली हुई है और बहुत तेजी के साथ बहती है। और जो तेजी के साथ बहने के कारण जो अपने साथ लाए हुए अवसाद को वो समुद्र के या अरब सागर के अंदर ले जाती है। इसलिए यहाँ पर डेल्टा का निर्माण न होकर के एक एक्चुअली का निर्माण हो जाता है, गड्ढे का निर्माण हो जाता है। कैसा हो जाता है? गड्ढे का निर्माण हो जाता है। इसलिए इधर साइड के जो बंदरगाह है उसमें अधिकांश बंदरगाह पश्चिमी साइड के जो तटीय क्षेत्र है वहां पर जो बंदरगाह है वह प्राकृतिक बंदरगाह है। कैसे हैं? प्राकृतिक बंदरगाह है, क्योंकि यह नदी अपने साथ लाए हुए अवसाद को अरब सागर के अंदर ले जाती है और अपने स्थान पर गड्ढा कर देती है, एक्चुअली कर देती है, गड्ढे का निर्माण कर देती है। इसी कारण जो पश्चिमी घाट की नदियां हैं वो एक्चुअली का निर्माण करती है, जब पूर्वी घाट की नदियां हैं वो डेल्टा का निर्माण करती है। तो मित्र, आज के लिए मैं इसमें वीडियो में इतना ही बताऊंगा। इससे आने वाली वीडियो में मैं आपको अरब सागर की ओर गिरने वाली नदियां एक वीडियो में, दूसरे वीडियो में बंगाली खाड़ी में गिरने वाली नदियों के बारे में बताऊंगा। दो वीडियो में ये लगभग कंप्लीट हो जाएगा, तो आप मेरे साथ बने बने रहिए। लेकिन दोस्तों, मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आपने के साथ मैं इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहा हूं, आप मेरे चैनल को अधिक से अधिक प्लीज शेयर करिए। रिक्वेस्ट है आपसे इस मैटर में लेकर के, मैं आपसे शिकायत भी है और मेरी प्रार्थना भी है आपसे कि आप मेरे चैनल को अधिक से अधिक शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, क्योंकि आपका भाई दोस्त जो भी आप मानते हैं अपना आपके लिए इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहा है, आपके लिए आपका कर्तव्य इतना तो बनता है कि आप मेरे चैनल को अधिक से शेयर अपने दोस्तों के साथ शेयर करा करके सब्सक्राइब कराएं प्लीज। आपसे हाथ जोड़ के मेरी गुजारिश है। तो मित्र, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होती है। जय हिंद, जय भारत।